Hello guys, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Shri Bhragu herbals, मेरा नाम है निखिल भार्गव। दोस्तों नया दिन नया शुरुआत और व्लॉग स्टार्ट हो चुके हैं। दोस्तों शॉर्ट्स बनाने का मेरा एम ये था, मतलब जो अभी तक मैंने आपको शॉर्ट्स दिए हैं अपने चैनल पे, उसका एम ये था कि जितने भी रॉ मटेरियल्स हैं, मतलब ये तो कुछ रॉ मटेरियल्स थे जो मैंने आपको इंट्रोड्यूस कराया अपने शॉर्ट्स में, ऐसे बहुत सारे रॉ मटेरियल्स हैं जो अवेलेबल हैं मेरे पास और हर एक डिस्ट्रिक्ट से या हर एक डिवीज़न से हम उसको कलेक्ट करके लाते हैं और अपने फर्म पे उसको कलेक्ट करते हैं, जिससे आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाए। जो आपको वन स्टॉप शॉप ही जो होता है ना, यानी एक ही जगह आपको सब चीज़ें प्रोवाइड करवाने का कोशिश रहता है मेरा, तो वो चीज़ों का मैंने एक आइडिया दिया आपको शॉर्ट्स बनाते हुए। तो ऐसे शॉर्ट्स आते रहेंगे, मतलब व्लॉग्स भी कंटिन्यू हो चुके हैं। मेरे को एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पे काम करने का मौका मिला था तो वो काम कर रहा था मैं, और वो फिनिश होने वाला है बहुत जल्द और आपको भी बताऊंगा क्या प्रोजेक्ट था वो। तो stay tuned for that also and keep supporting. आपका सपोर्ट मुझे मिलता जा रहा है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और आगे चल के ही ऐसा मुझे सपोर्ट करिए। मैं आशा करता हूँ कि आपका सपोर्ट मुझे बहुत आगे ले जाएगा और यही मैं चाहता हूँ कि मैं अगर आपको रियल नॉलेज प्रोवाइड करवा रहा हूँ और आपकी जो भी क्वेरीज हैं, आपको ऐसा लगता है कि मैं कुछ गलत बता रहा हूँ या आपको कुछ और मालूम है, आप उसको कंफर्म करना चाहते हैं तो डायरेक्ट मेरे से पूछ सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ आपको और हर एक वीडियो में देता हूँ, तो आप मेरे से व्हाट्सएप पे कंसल्ट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज का व्लॉग फोकस है रूमा मस्तंगी गोंद के ऊपर। रूमा मस्तंगी ये एक पेड़ का नाम होता है, यानी मस्तंगी एक पेड़ का नाम होता है। मस्तंगी के पेड़ के अंदर से जो गोंद निकलता है उसे हम रूमा मस्तंगी कहते हैं। रूमा मस्तंगी दोस्तों हल्का पीले कलर का होता है, यानी लाइट येलो होता है, एकदम डार्क येलो नहीं होता है। और ये इसको जब आप चुई करेंगे यानी इसको चबाएंगे तो ये च्युइंगम जैसा हो जाता है, मतलब ये पूरा पूरा डाइल्यूट नहीं होता है, पूरा डिजोल्व नहीं होता आपकी बॉडी में, ये च्युइंगम जैसा हो जाता है। और इसको आप बार बार अगर चुई करेंगे या उसको चबाएंगे तो ये आपको निगलने यानी सॉलो करने में दिक्कत देता है, इसलिए इसको क्रश करके या इसको पाक के फिर यूज़ किया जाता है। और जो गोंद होती है वो तना और शाखाओं में से निकलती है, यानी जो ब्रांचेज होती हैं इसकी मस्तंगी पेड़ की, वो जो गोंद होती है वो शाखा और तने में से निकल जाती है। दोस्तों रूमा मस्तंगी के फ़ायदे बहुत हैं, यानी इसके बेनिफिट्स अनलिमिटेड हैं, इसलिए इसको आप मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं। बट ये कॉस्टली बहुत होता है, रूमा मस्तंगी की प्राइस बहुत हाई है, तो एक्सपेंसिव भी है। तो आप इसको परचेज़ करने से पहले पहचान मैं आपको बता रहा हूँ कि ये हमेशा जो आर्टिफिशियल गोंद आती है रूमा मस्तंगी वो ईजीली डाइल्यूट हो जाएगी, उसको आप सॉल्व कर सकते हो। बट इसका ये है कि ये च्युइंगम जैसा होता है, जो गम आता है, जो चुई गम आता है वो जैसा होता है, इसको आप इजीली सॉल्व नहीं कर सकते हैं। जितना आप इसको चबाएंगे उतना ये और हार्ड होते जाता है और वो निकल, निकला नहीं जाता, यानी उसको सॉलो ईजिली नहीं कर सकते हैं। इसलिए इसको जब भी यूज़ किया जाता है तो घी में पाक पाक के, यानी घी में इसको रोस्ट कर लेते हैं, फिर इसको लड्डू में मिक्स करके आप ले सकते हैं। काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स हैं और ये मल्टीपर्पज़ है। इसके टॉप थ्री शॉर्टलिस्ट किए हैं मैंने जो बेनिफिट्स हैं। ये सबसे पहले आपका लिगामेंट वापस करने में, यानी जो <laughs> घुटनों में कट कट की आवाज़ आती है उसको दोबारा मैच्योर करने में ये आपकी सहायता करता है। और जो भी जॉइंट्स पेन है, जो अपने नकल्स पेन होता है, कभी कभार महिलाओं में जो नकल्स होते हैं अपने, ये इधर पेन होने लगता है, जॉइंट्स में पेन होता है और कमर, जो कमर में दर्द होना बहुत ही पेनफुल रहता है, मतलब आप उठ नहीं सकते, बैठ नहीं सकते, उन चीज़ों में भी ये काफ़ी अच्छा लाभ करता है। RoomaMastangi is best for your overall health and ये मल्टीपर्पज़ है, तो आप इसको घी में पाक कर यूज़ कर सकते हैं। Good things come in small quantity, जो अच्छी चीज़ें हैं वो कम मात्रा में आती हैं, तो जितना कम मात्रा आप इसका लेंगे और आप डेली लाइफ में इसको यूज़ करेंगे तो आपको बेनिफिट उतने अच्छे मिलेंगे। पहला मैंने आपको बताया कि ये जॉइंट पेन में कम आता है। दूसरा ये ब्रेन बूस्टर है, मेमोरी बूस्टर है, आपकी मेमोरी शार्प करेगा। मेमोरी शार्प करने के साथ साथ आपको जो एनजाइ वो मतलब एनजाइटी होती है, इंसोमेनिया होता है, उन सब चीज़ों में आपको हेल्प करेगा। यानी यानी ये ब्रेन को रिलैक्स करता है, आपकी मेमोरी को शार्प करता है और आपकी बॉडी को रिलैक्स फील कराता है, जिससे आपको गुड स्लीप मिलता है, अच्छा नींद मिलता है। अगर आप अच्छा सोएंगे, पूरा टाइम लेके सोएंगे तो आपको अच्छे रिजल्ट भी मिलेंगे। हार्ट से संबंधित जो भी आपको प्रॉब्लम्स हो रही हैं उनमें ये हेल्पफुल है, यानी उन सब चीज़ों को क्योर करने में ये हेल्प करता है। आपकी चाहे ब्लॉकेज हैं, चाहे बीपी लो है या अप है, बीपी हाई है या लो है, उन सभी चीज़ों में RoomaMastangi आपकी हेल्प करेगा। और से बहुत सारे चीज़ें हैं दोस्तों, स्किन डिसीज़ है, अल्सर्स हैं, इन सभी चीज़ों में ये काफ़ी अच्छा काम करता है। RoomaMastangi आप मस्ट टेक लीजिए इसको, यानी हमेशा आप इसको रखिए, अपने पास रखिए, कभी भी आ, किसी भी ओकेशन में इसको ले सकते हैं। बारह महीने इसका यूज़ हो सकता है, ऐसा नहीं है कि आपको सर्दी में यूज़ करना है या गर्मी में यूज़ करना है, इसका कोई बाउंडेशन नहीं है, आप इसको हमेशा ले सकते हैं। सबसे बड़ी बात ये होती है कि जो भी हर्ब्स होती हैं उनको अगर आप लिमिटेड क्वांटिटी में लेते हैं तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं। बेस्ट रिजल्ट मिलने का बात ये होता है कि आप उसको अगर अच्छे से यूज़ करेंगे, उनकी नेचर के साथ अगर आप उसको अपनी बॉडी में लेंगे तो आपके, आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे, आपको कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होगा। तो RoomaMastangi आप मेरे से ले सकते हैं। बाकी एक छोटा सा क्विक वीडियो था RoomaMastangi के ऊपर और इसका पहचान मैंने आपको बताया, तो I hope आपको ये पसंद आया हो। व्लॉग्स स्टार्ट हो चुके हैं दोस्तों, शॉर्ट्स के साथ मैं आपको ये बताते जाऊंगा कि आपको कोई भी चीज़ें चाहिए या आपको रॉ मटेरियल से रिलेटेड जो भी क्वेरीज हैं आप मेरे से पूछ सकते हैं। तो एक व्लॉग और एक शॉर्ट्स आते रहेगा, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। नो डाउट मैं आपकी पूरी तरह से हेल्प करने को रेडी हूँ। So that's all for today guys, I hope you guys like this video. Please subscribe to my channel, share much as can with family friends. तब तक के लिए बाय।